आज हम बनाएंगे एकदम भंडारे वाली हलवाई स्टाइल आलू गोभी मटर की सब्जी। ये ग्रेवी वाली सब्जी हम बनाएंगे जिसे हम Bina lahsoon pyaz के बहुत ही टेस्टी बनाकर तैयार करेंगे। आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। आलू गोभी मटर बनाने के लिए हमने यहाँ 300 ग्राम गोभी ली है और गोभी को हमने थोड़े बड़े टुकड़ों में काटा है ताकि पकने के बाद ये एकदम से मशी ना हो। अब हम इसके पीछे वाले पार्ट पर एक एक कट लगा देंगे ताकि पकने के बाद ये वाला पार्ट हार्ड ना रहे। अब हम तीन से चार कप पानी एक पतीले में गर्म होने के लिए रखेंगे और इसमें हम सारी गोभी डाल देंगे। गैस की आंच को हाई रखिएगा। इसमें हम आधा छोटा चम्मच नमक और दो पिंच हल्दी पाउडर डालकर मिक्स करेंगे और एक उबाल आने का इंतज़ार करेंगे। जैसे ही उबाल आ जाएगा, गैस की आंच को तुरंत बंद कर दीजिए और इसे हम एक चलनी में निकाल लेंगे। इसे पहले पूरी तरह से ठंडा हो जाने दीजिए। हमने यहाँ पर चार मीडियम साइज के आलू लिए हैं। 200 ग्राम आलू है तो एक आलू के चार से छः टुकड़े कर लीजिए। तो इस तरह से हम सारे आलू काट कर तैयार कर लेंगे। आलू भी हमने काट लिए हैं। अब हम एक कढ़ाई लेंगे जिसमें दो चम्मच तेल लेंगे। अब हम ये सारी गोभी इसमें डाल देते हैं। अब हम गैस की आंच को मीडियम रखते हुए इसे हम छः से सात मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। ऐसा करने से गोभी की सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। ये देखिए, गोभी हमारी बहुत अच्छी सी फ्राई हो गई है। तो अब हम इसे एक अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। अब हम कढ़ाई में एक चम्मच तेल डालेंगे। तेल एक साथ बिल्कुल भी मत डालिएगा। और अब हम इसमें आलू डाल देंगे। आलू को मैंने पानी में से निकालने के बाद सूखे कपड़े से पोंछ लिया था। आलू फटाफट से पक जाएं इसके लिए इसमें दो पिंच नमक और एक पिंच हल्दी पाउडर डाल दीजिए और इसे भी हम छः से सात मिनट के लिए मीडियम गैस पर हल्का सा क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, आलू भी हमारे फ्राई हो गई हैं, बहुत ही अच्छी सी क्रिस्पी कोटिंग आ गई है। तो इन्हें भी हम बाहर निकाल लेते हैं। आलू गोभी फ्राई होकर तैयार हो चुके हैं। अब हमने यहाँ ग्रेवी के लिए तीन मीडियम साइज के लाल टमाटर लिए हैं, एक हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। इन्हें मिक्सर में चलाकर इनका पेस्ट बना लेंगे। यदि आप बड़े साइज के टमाटर लें तो दो टमाटर इनफ रहेंगे। तो ये हमारा टमाटर और अदरक हरी मिर्च का पेस्ट बन गया। अब हम मसाला का पेस्ट बनाएंगे। इसके लिए मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच रेगुलर वाली तीखी लाल मिर्च ली है, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है। मसालों को मिक्स कर लेंगे और इसमें चार से पाँच चम्मच पानी डालकर इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। ऐसा करने से जो मसाले होते हैं बहुत अच्छे फूल जाते हैं और ग्रेवी में बहुत अच्छा कलर देते हैं। मसाला का पेस्ट भी बनकर तैयार हो चुका है। अब हम फाइनल सब्जी बनाते हैं। तो आलू फ्राई करने के बाद हमारा तेल इसमें लगभग एक चम्मच रह गया था, तो मैं इसमें दो बड़े चम्मच तेल और डाल देती हूँ। तेल के गर्म हो जाने पर हम इसमें एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे और इसे अच्छे से चटकने देंगे। यहाँ मैंने एक तेज पत्ता लिया है जिसके मैंने दो टुकड़े कर लिए हैं। दो से तीन लौंग डालेंगे और दो से तीन मैंने यहाँ पर सूखी लाल मिर्च ली है जिसे मैं इस तरह से तोड़कर डाल दूँगी। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच हींग डाल देंगे। इनको हल्का सा फ्राई कर लेंगे पाँच दस सेकंड के लिए। और अब हम इसमें सबसे पहले मसाला वाला पेस्ट डालेंगे। दो तीन चम्मच पानी डाल देंगे। अब हम गैस की आंच को मीडियम टू हाई रखेंगे और इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि साइड से तेल ना निकलने लग जाए। तो दो मिनट का समय लगेगा। ये देखिए जैसे जैसे मसाला पकेगा इसका कलर बहुत ही अच्छा आ जाएगा। ये देखिए हमारा मसाला पककर बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें ये टमाटर वाला पेस्ट डाल देंगे, साथ ही एक चम्मच पानी डाल देंगे और अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। मैंने यहाँ आधा चम्मच नमक डाला है। इसे पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद मीडियम गैस पर ढककर हम इसे पाँच छः मिनट के लिए पकाएंगे। हमें टमाटर के पेस्ट को पकाते हुए पाँच मिनट हो गया है। तेल सतह पर आ गया है, लेकिन अभी हमारा मसाला अच्छे से पका नहीं है। तो हम गैस की आंच को मीडियम टू हाई कर देंगे और इसे कंटिन्यू चलाते हुए पका लेंगे। और ये देखिए मसाला हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। जितना अच्छे से मसाला पकेगा सब्जी उतनी ही टेस्टी बनकर तैयार होगी। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे और यहाँ मैंने आधा कप फ्रोज़न मटर लिया है। यदि आप फ्रेश मटर लें तो उसे गोभी की तरह एक उबाल लेकर इस्तेमाल कीजिएगा। मटर को एक मिनट के लिए मसालों के साथ हमने भून लिया है। अब हम इसमें फ्राई किए हुए आलू और गोभी को डाल देते हैं। आलू और गोभी को हम मीडियम टू हाई गैस पर दो मिनट के लिए मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करते हुए भुनेंगे। हमने दो मिनट इन्हें मिक्स करते हुए भुना है और अब हम इसमें लगभग दो कप गर्म पानी डाल देंगे। आपको इसका रस जितना चाहिए आप उस हिसाब से इसमें पानी डाल दीजिए। अच्छे से मिक्स कर लीजिए और अब हम इसमें थोड़ा सा नमक और डाल देते हैं, मुझे थोड़ा कम लग रहा है। और नमक को पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम सब्जी को ढककर मीडियम टू लो फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक कि आलू और गोभी दोनों सॉफ्ट नहीं हो जाते।
तो देखिए, हमें सब्जी को पकाते हुए लगभग 15-20 मिनट हो गया है और बीच में मैंने इसे दो बार चला दिया था। तो पहले हम चेक कर लेते हैं कि आलू और गोभी अच्छे से पके हैं कि नहीं। तो ये देखिए, आलू हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है और इसी तरह से हम गोभी को भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए, गोभी भी बहुत अच्छी सी सॉफ्ट हो चुकी है। तो आलू गोभी दोनों सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें से ये तेज पत्ता हटा देते हैं, इसका फ्लेवर सब्जी में आ चुका है। अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डालेंगे, अच्छे से मिक्स करके एक मिनट पकाएंगे और उसके बाद हम इसमें थोड़े से अदरक के लच्छे और बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालकर मिक्स कर देंगे। इस सब्जी में अदरक सबसे अच्छी लगती है, इसके लिए अदरक अच्छे से इस्तेमाल कीजिएगा। ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट सब्जी बन चुकी है। गैस की आंच को बंद कर देंगे। सब्जी हमारी तैयार है। इसे हम 10 मिनट के लिए ढक देते हैं और ये लीजिए, 10 मिनट के बाद हमारी सब्जी सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो फ्रेंड्स, आप इस सब्जी को पूरी पराठा के साथ सर्व कर सकते हो। आपको रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।